दोस्तों, आज मैं एक नई रेसिपी लेके आ गई हूँ। आज हम बनाने जा रहे हैं Paneer Malai recipe. बहुत ही चटपट बनते हैं और मसालेदार बहुत ही टेस्टी रेसिपी लेके आई हूँ। चले बनाने शुरू करते हैं। मैंने यहाँ पर गैस पे पैन लिया है और एक चम्मच मैंने यहाँ पर कुकिंग ऑयल डाल दिया है। मैंने यहाँ पर 10-15 काजू डाल दिया है। इसको हम ग्रेवी बनाएँगे थोड़ी सी रोस्ट करके। यहाँ पर मैंने सूखी लाल मिर्च डाल दिया है चार पाँच पीस और तीन टुकड़े छोटी पीसेस में अदरक भी डाल दिया है और नौ दस पीस यहाँ पर लहसुन भी डाल दिया है। इसको हम एक मिनट तक मीडियम फ्लेम करके थोड़ी सी हल्की सी ब्राउन होने तक भून लेंगे। इस तरह से भूनने के बाद में हमें ग्रेवी का पेस्ट अच्छी टेक्सचर में आते हैं और फ्लेवर भी बहुत ही बढ़िया आते हैं। और एक दो दाना मैं यहाँ पर काजू को भी अलग से रखूँगी बाद में लास्ट टाइम में डालने के लिए। अभी इसको हम यहाँ से निकाल देंगे। और इसी पैन में मैं यहाँ पर एक चम्मच कुकिंग ऑयल और ऐड कर दिया है। और मैंने यहाँ पर 120 ग्राम पनीर लिया है। इसको भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट करके इस तरह से डाल दिया है। इसको हम एक मिनट, दो मिनट तक हल्के से फ्राई करेंगे। मैं चुटकी भर ऊपर से हल्दी डाल रही हूँ। Kashmiri Lal mirch powder भी हल्की सी ऊपर से डाल देंगे इस तरह से। और दो तीन साइड से अच्छी से घुमा घुमा के फ्राई करेंगे इसको इस तरह से। ज़्यादा ड्राई नहीं करनी है, हल्की सी ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो ये पनीर हार्ड बन के तैयार होगा। इस तरह से हमें हल्की हल्की सी घुमा देंगे ऑयल पे और इसको हम एक मिनट तक इस तरह से भुनने के बाद निकालेंगे। फ्लेम को बिल्कुल लो करने होंगे, नहीं तो जल्दी ड्राई हो जाएगा ये पनीर। अभी इसको मैं यहाँ पैन से निकाल दूँगी प्लेट पे और इसी पैन पे मैं यहाँ पर और एक चम्मच कुकिंग ऑयल डाल रही हूँ। अभी मैं यहाँ पर एक चम्मच जीरा डाल रही हूँ साबुत वाला और एक Tejpatta डाल दूँगी और दो Hari elaichi बीच से काट करके डाल रही हूँ। और यहाँ पर मैंने चार पांच दाना काली मिर्च भी डाल दिया है। अभी इसको हम अच्छे से इस तरह से भून लेंगे, फ्लेवर अच्छे आते हैं। ये देखिए अच्छे से चटक गया है। अभी जो मैंने यहाँ पर पेस्ट बना के रेडी किया है इसको मैं यहाँ पर डाल रही हूँ इस तरह से। ये देखिए प्यूरी इतनी सॉफ्ट प्यूरी बना के रेडी किया है मैंने यहाँ पर। मैं यहाँ पर प्याज टमाटर यूज नहीं किया है। बहुत ही अलग फ्लेवर और अलग टेस्टी आने वाला है ये रेसिपी में। और ये देखिए इस तरह से भूनते हुए हमें फ्राई करेंगे। हाफ टी स्पून Haldi powder डाल दिया है और हाफ टी स्पून Kashmiri Lal mirch powder भी ऐड कर दिया है। हाफ टी स्पून Jeera powder, हाफ टी स्पून Dhaniya powder, स्वाद अनुसार नमक डालेंगे। उसके बाद हमें इसको मीडियम फ्लेम करके अच्छे से भून लेंगे इस तरह से मिक्स करते हुए।
बहुत ही टेस्टी और बहुत ही अच्छी फ्लेवर आएँगे ये रेसिपी आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आपको पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट भी करना ना भूलिएगा। हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पर गरम मसाला डाल रही हूँ और इस तरह से हमें मिक्स करते हुए भुनेंगे। और ये देखिए ग्रेवी ने तेल छोड़ दिया है और इस तरह से ये देखिए अच्छे से ब्राउन हो गया है और कलर में भी बहुत ही चेंज आ गई है। और मैंने यहाँ पर 100 ग्राम्स मिल्क लिया है, फुल टोन क्रीम का मिल्क लिया है। इसको मैं यहाँ पर डालने के बाद इसको चलाते हुए इसको उबल आने तक पकाएँगे। उबल आ गई है दूध डालने के बाद और मैंने यहाँ पर जो पनीर फ्राई करके रखी हुई थी इसको हम यहाँ पर डाल देंगे। इसके बाद इसको अच्छे से मिक्स होने देंगे। और मैंने यहाँ पर चार पाँच पीस काजू रखी हुई थी, इसको भी मैं यहाँ पर डाल रही हूँ। और ये देखिए इस तरह से मिक्स कर देंगे। बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ रहे हैं अभी। और जो मलाई है ये घर पे मैंने रखी हुई थी मलाई, एक चम्मच भर के लिया है। आपके पास में घर पे बनाया हुआ मलाई नहीं है तो आप अमूल फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हैं यहाँ पर। और इस तरह से मिक्स करेंगे, ये देखिए। और अभी हम इस तरह से उबालते हुए एक मिनट तक पकाएँगे, उसके बाद बन के तैयार हो जाएँगे। आपको ग्रेवी पतली चाहिए या थोड़ी सी ठीक चाहिए वो आप देख लीजिएगा। और मैं इतना ही ग्रेवी में बना रही हूँ। और ये देखिए बन के तैयार हो गया है। आप इसको रोटी के साथ में, चावल के साथ में खाएगा, बहुत ही पसंद आएँगे। आपको ये मेरा रेसिपी कैसे लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ कमेंट भी कर दीजिएगा, शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। तब तक के लिए बाय बाय।